Hey guys, this is Vineet Chaudhary. इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं सीबीएसई का हमारा जो रिजल्ट है वो कब आने वाला है। दूसरी बात, हमारी जो कॉपी चेक, मोस्टली स्टूडेंट्स अभी इस बात को नहीं जानते होंगे कि हमारी कॉपी चेक जो होनी थी वो फिनिश हो चुकी है। सारी कॉपी हमारी सीबीएसई की लगभग लगभग चेक हो चुकी है, वो सेंटर्स पे दोबारा भिजवाई जा रही है। moderation policy के बारे में थोड़ा सा डिटेल में हम एनालिसिस करेंगे, तो आप वीडियो को लास्ट तक देखें और चैनल पे हमारे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि यहाँ आपको J E E advance, J E E mains, BITSAT, NEET के रिगार्डिंग वीडियोस मिलती रहती हैं, चाहे वो मतलब स्टडी से रिलेटेड वीडियोस हो, न्यूज हो, कोई भी मतलब हमारी नई अपडेट हो, आपको इस चैनल पे मिल जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो को। देखिए, पहले स्टार्टिंग में मैं आपको बताता हूँ copy checking के बारे में। कॉपी चेक हमारी फिनिश हो चुकी है, अब सेंटर्स पे भिजवाई जा रही है। तो हमारा मतलब कि मेन डाउट स्टूडेंट्स के मन में यही रहता है कि हमारी कॉपी चेक कैसे हुई है, कैसे मुझे मार्क्स मिलेंगे, क्योंकि ये थोड़ा सा टेंशन वाला टाइम रहता है रिजल्ट से पहले वाला। तो देखिए, मैं मतलब कि जितने भी टीचरों से बात अभी मैंने की है जिन्होंने कॉपी चेक की थी, तो यार यही की बात सामने मतलब कि निकल के आ रही है अभी तक। तो मतलब कि हमारी जो कॉपी चेक हुई है इस सिचुएशन की वजह से, मतलब कि जितने हमारे मार्क्स मिलने वाले थे, जो भी मतलब कि हमारे बॉर्डर वाले स्टूडेंट्स थे कि लाइक अगर हमारे फोर्टी फिफ्टी जितने मार्क्स आ रहे हैं, तो थोड़े से बढ़ाकर ही मार्क्स मिले हैं, पांच या दस। मतलब कि ऐसा नहीं है कि आपको मतलब कि थोड़ी सी खींच के, वैसे हर साल कॉपी तो हमारी ठीक ठाक ही चेक होती है, लेकिन इस बार जो हमारे इस सिचुएशन की वजह से, क्योंकि कॉपी चेक जो कर रहा है वो भी इंसान ही है यार, वो तुम्हारे साथ ऐसा नहीं करेगा आपके फ्यूचर के साथ कि इस इतनी बड़ी सिचुएशन में आप वैसे ही थोड़े से मतलब घर पे आए तो टेंशन वाला टाइम तो रहता ही है। तो कोई भी आपके साथ मतलब अन्याय तो नहीं हुआ है। इस बार कॉपी चेक जो हुई है वो बहुत ही अच्छी और अच्छे मार्क्स आपको मिलने वाले हैं। तो आप अगर आप बिल्कुल इस बात से देखिए, स्टूडेंट को पता होता है कि हमारे मार्क्स लगभग लगभग कितने आने वाले हैं। अब कॉपी चेक अच्छी हुई है, नंबर अच्छे मिलेंगे, इस बात का ये मतलब नहीं है कि आप बिल्कुल पेपर को खाली छोड़ के आए हैं, दस मार्क्स का लिख के आए हैं और आपको बहुत अच्छे मार्क्स। तो देखिए वो वाले तो काम कभी नहीं होने वाला है। अगर आप मतलब कि एक अच्छा ठीक ठाक सा पेपर करके आए हैं तो आप होप कर सकते हैं कि मेरे मार्क्स अच्छे ही आएंगे, तो घबराने वाली कोई बात नहीं। अगर आपका एग्जाम ठीक हुआ है तो आपको नंबर ठीक मिलेंगे, ये डेफिनेटली सी बात है। दूसरी बात हम करते हैं रिजल्ट के ऊपर कि हमारा रिजल्ट जो है वो कब आएगा, कब मतलब कि कैसे आएगा और कब आएगा। तो रिजल्ट हमारा जो है वो हमारा अभी तक टेंटेटिव डेट थी पंद्रह जुलाई। मतलब कुछ स्टूडेंट सोच रहे होंगे कि पंद्रह जुलाई को आएगा, देखिए ऐसा नहीं है, पंद्रह जुलाई तक आ सकता है, मतलब पंद्रह जुलाई से पहले भी हमारा रिजल्ट आ सकता है। सुनने में आ रहा है कि बारह, तेरह और दस जुलाई को भी हमारा रिजल्ट आ सकता है, लेकिन पंद्रह से पहले आने के चांसेस बहुत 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 ज्यादा हैं। तो आप रिजल्ट के लिए थोड़ा सा एक्टिव रहिए, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल हमारा पंद्रह जुलाई को ही आएगा, लेकिन रिजल्ट हमारा क्या आने वाला है बेहतर, इस बात को आप बेफिक्र हो जाइए। तीसरी बात हमारी moderation policy. देखिए बहुत सारे पेरेंट्स और स्टूडेंट्स की डिमांड है, जो हमारी moderation policy थी दो हज़ार सत्रह में हमारी से ओवर कर दिया, खत्म कर दिया था moderation policy को। तब काफी हंगामा हुआ था इस बात को लेकर। तो बहुत सारे यूट्यूबर्स ने बहुत सारे चीजों पे मेरे से स्टूडेंट्स बता रहे हैं कि moderation policy के बारे में ये ये बोला जा रहा है और मतलब कि क्या moderation policy अप्लाई हो सकती है, क्योंकि ये सिचुएशन ऐसी है, सब डिमांड कर रहे हैं कि moderation policy अप्लाई हो जाए। तो देखिए आप इस बात को समझिए, जो हमारा moderation policy दो हज़ार सत्रह तक थी उसमें हमारी तीन चीजें थी। पहली जो चीज थी हमारी कि अगर मान लो कोई एग्जाम टफ आ गया ऑल ओवर कंट्री, जैसे कई सारे हमारे सेट होते हैं वो पूरे मतलब कंट्री में टफ एग्जाम आ गया। लाइक अगर सपोज करते हैं फिजिक्स का एग्जाम टफ आता था मान लो, या फिर किसी साल आया, या फिर किसी भी एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट का एग्जाम टफ आया, तो उस मार्क्स उस एग्जाम में आपको मार्क्स थोड़े से मतलब कि कम आने हैं, डेफिनेटली सी बात है, तो उसमें थोड़े से आपको मतलब कि नंबर बढ़ा के दे दिए जाते थे हर स्टूडेंट को। तो इसमें थोड़ा सा स्टूडेंट को फायदा मिल जाता था कि मार्क्स अच्छे आ जाते थे। दूसरा जो हमारी कैटेगरी थी इसमें वो थी कि अगर किसी एक पर्टिकुलरली सेट में, जैसे पांच सेट अगर बनाए तो वो डिफरेंट डिफरेंट जगह पे डिस्ट्रीब्यूट होंगे, तो उसमें अगर कोई पर्टिकुलरली सेट अगर हमारा क्या आ गया, टफ आ गया थोड़ा सा मतलब कि औरों के कंपैरिजन में, तो हमारा उस सेट में हमारे जितने भी स्टूडेंट ने वो एग्जाम दिया है तो उस सेट के स्टूडेंट को थोड़े से मार्क्स बढ़ाकर दे दिए जाते थे। तो इसमें भी स्टूडेंट्स की हेल्प मिलती थी। लाइक अगर किसी का पेपर आसान था तो उसे पचानवे मार्क्स लाना आसान था, और किसी का अगर सेट थोड़ा सा मतलब हार्ड था तो उसमें छिहत्तर सतहत्तर भी नंबर अगर किसी स्टूडेंट के आ रहे हैं तो मतलब कि वो पढ़े हुए तो बराबर ही है लगभग, आप अंदाजा लगा सकते हैं, तो थोड़ा सा उसके लिए अनफेयर माना जाएगा। तो इस वजह से मतलब कि इस पॉलिसी को लगाया गया था जो हटा दिया गया अभी दो हज़ार सत्रह में। तीसरी हमारी कैटेगरी थी कि देखिए जैसे मतलब कि एक आंसर होता है जो मतलब कि टीचर को गिवन होता है, तो उस आंसर में हमारा जो सॉल्यूशन था, अगर मान लो किसी स्टूडेंट का आंसर का सॉल्यूशन उस आंसर से मैच नहीं कर रहा है, या फिर जो टेक्स्ट बुक में हमारा पढ़ाया जाता है उससे ही मैच नहीं कर रहा है, लेकिन पार्शियली हमारा आंसर सही है या फिर पूरा भी सही है, तो उसमें भी मतलब कि उसे पूरा ना काटते हुए थोड़े से मार्क्स हमारे स्टूडेंट को दे दिए जाते हैं। लाइक अगर सपोज पांच मार्क्स का अगर वो क्वेश्चन है तो फोर मार्क्स तो एटलीस्ट उसे दे ही दिए जाते थे। तो इसमें भी स्टूडेंट को काफी ज्यादा फायदा मिलता था। तो moderation policy का हमारा आज मतलब कि अब क्या इस बात से कहना चाहते हैं कि कोई भी ऑफिशियल अनाउंसमेंट तो इसके रिगार्डिंग अभी तक नहीं हुआ है, लेकिन इस बात को थोड़ा सा आप समझिए कि जो हमारा moderation policy इस बार इस वजह से बोली जा रही है क्योंकि ये सिचुएशन है, लेकिन कल हमारी moderation policy अप्लाई हो सकती है। तो देखिए चांसेस तो हमारे मतलब कि काफी कम है, क्योंकि ये जो सिचुएशन है इसको हम मतलब कि इन तीनों चीजों से कहीं भी कनेक्ट नहीं कर सकते। अब आप बोलेंगे कि भैया आप तो मतलब कि ऐसे बोलो, लेकिन भाई जो मतलब फैक्ट है मैं तो वही बताऊंगा कि अब ऐसा थोड़ी है कि मतलब मैं कुछ भी बता दूंगा आपसे, जो आपके लिए मतलब कि आप दस दिन बाद मुझे गाली दो, इससे अच्छा तो आप आज इस बात को समझ लो कि जो हमारा moderation policy है, देखिए दस पंद्रह नंबर मिल जाए बहुत अच्छी बात है, हम सब ही मतलब कि इससे सपोर्ट में, और मैं इस चीज की बहुत ज्यादा सपोर्ट में हूँ कि थोड़ा सा मतलब कि इस बार रिलैक्सेशन रख देना चाहिए स्टूडेंट्स के लिए। लेकिन चांसेस अभी तक जितना भी ऑफिशियल मैंने डाटा देखा है उसके हिसाब से काफी सारे कम लग रहे हैं। तो moderation policy इन तीनों बातों से कहीं भी हमारे रिलेट नहीं हो रही, लेकिन अगर moderation policy इस सिचुएशन की वजह से अगर हमारी होती है तो फायदा बहुत ज्यादा स्टूडेंट्स को मिलने वाला है, दस पांच मार्क्स, और शायद हो सकता है कि बहुत सारे स्टूडेंट जो फेल भी हो रहे हो उनको भी पास कर दिया जाए। तो ये बहुत अच्छी चीज है इस बार अगर मतलब कि कर दी जाए तो। तो हमारा मतलब कि ये सारा मतलब कि डाटा था कि जो मैंने अभी तक टीचरों से डिस्कस किया, हमारा मतलब रिजल्ट कब आएगा, हमारा copy checking कैसी हुई। तो अगर आप मतलब कि इस चीज में थोड़ा सा घबरा रहे हैं कि हमारे मार्क्स कैसे मिलेंगे, तो घबराने की कोई जरूरत नहीं। अगर आपका एग्जाम अच्छा हुआ है तो आपको मतलब कि घबराना नहीं है, आपका रिजल्ट पॉजिटिव ही आएगा, बहुत अच्छा रिजल्ट आएगा। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, वीडियो को शेयर कर सकते हैं अपने फ्रेंड के साथ, और चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much.